लखीमपुर खीरी जिले में उस समय सनसनी फैल गई जब बातों ही बातों में दो लोगों के आपसी विवाद के दौरान ईंट से प्रहार कर युवक की हत्या कर दी, जिसकी जानकारी मिलने पर परिजनों में कोहराम मच गया। वहीं सूचना पर पहुंची पुलिस ने शव को कब्जे में लेकर जांच पड़ताल शुरू कर दी है। उधर घटना को अंजाम देकर आरोपी मौके से फरार होना बताया जा रहा है। दरअसल पूरा मामला लखीमपुर खीरी जिले के कोतवाली पलिया क्षेत्र के ग्राम सरखना पूरब का बताया जा रहा है, जहां पर गिरधारी लाल के 30 वर्षीय पुत्र सुमित राणा का गांव के ही नेकीराम के पुत्र से यूं ही वाद विवाद हो गया, जिसमें बात इतनी बढ़ गई कि दोनों में आपस में धक्का मुक्की होने लगी, जिसकी जानकारी होने पर वहीं पास खड़े ग्रामीणों ने दोनों को बमुश्किल अलग किया, लेकिन कुछ देर बाद ही गुस्साए करण ने सुमित राणा पर ईंट से प्रहार कर दिया, जिससे घटनास्थल पर ही सुमित की दर्दनाक मौत हो गई। यह देखकर आरोपी करण वहां से फरार हो गया। इस बात की जानकारी मिलते ही गांव में सनसनी फैल गई और परिजनों में कोहराम मच गया। वहीं ग्रामीणों द्वारा पुलिस को सूचना मिलने पर आनन फानन में मौके पर पहुंची पुलिस ने शव को कब्जे में लेकर पंचनामा भरकर शव को पोस्टमार्टम के लिए जिला मुख्यालय भेजकर जांच पड़ताल शुरू कर दी है।
मर्डर हम तो पलिया थे, सूचना हमको मिली कि मर्डर हो गया है। मर्डर हो गया है तो हम पलिया सीधे भागते आए गांव अपने। बोले बंदों ने मर्डर किया है तो हमने किसने किया है? तो गांव वालों ने बताया करण नाम के व्यक्ति ने किया मर्डर, सुमित कुमार सनाब गिरधारी लाल। विवाद की जानकारी नहीं थी हमको। जब यहाँ घटनास्थल पहुँचे हैं, थोड़ा विवाद बताया है कि ईंटा पत्थर से मारा है उसको, तुरंत घटनास्थल मर गया वो।
मर्डर ऐसे हुआ जैसे बातों बातों में हो रहा था, ठीक। खाली लड़ाई हुई, लड़ाई कुछ नहीं थी, गाली गलौजा कुछ नहीं हुआ था। और खाली उसने जिस सुमित्र ने खाली ये कहा था महाराजा, तो करण ने कहा मेरा नाम क्यों ले रहे हो, तो उसने पकड़ के गला बांध नाली में ढकेल दिया, ठीक। और तो नाली में ढकेल दिया तो उसको वो चला गया, फिर वहाँ से आया दौड़ के, फिर वो दोनों सुमित्र और वो दोनों फिर लिपटे, तो हम लोगों ने छुड़ाया, ठीक। हम भाई भाई ने छुड़ाया, फिर उनको अलग अलग कराया। फिर करण ने फ़ोन किया, भाई दो भाइयों को बुलाया, ठीक, सतीश और केवी को, ठीक। तो उसने उठा के ईंटा फिर मार दिया, करण ने मारा सुमित्र को। ईंटा लगने के बाद तुरंत गिर गए थे।